नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमत्कारी चीज के बारे में बताएंगे दोस्तों जिसका आपको हर रोज सेवन करना चाहिए यदि आप अपने शरीर को स्वस्थ रखना चाहते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं। दोस्तों आज की वो चीज है लहसुन। दोस्तों लहसुन में manganese, selenium, vitamin C, vitamin B six, allicin और अन्य एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और मिनरल भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों ये सभी पोषक तत्व आपकी सेहत के लिए बहुत अधिक लाभकारी हैं। यदि आप लहसुन का हर रोज सेवन करेंगे तो इससे आपकी पाचन क्रिया में सुधार होता है, आपका पाचन मजबूत बनता है। और दोस्तों यदि आपका पाचन मजबूत होता है तब आप बहुत तरह के पेट के रोगों से बचे रहते हैं। हमारा पाचन का कमजोर होना ही इन पेट के रोगों का मुख्य कारण बनता है, जिनमें कब्ज, गैस और acidity आदि है। और दोस्तों इनके कारण हमारा पूरा शरीर बीमारियों का घर बन जाता है। यदि आप लहसुन का हर रोज सेवन करते हैं तो इससे आप कोल्ड और फ्लू के संक्रमण से बचे रहते हैं। दोस्तों आपको कफ बनने की समस्या नहीं बनती। दोस्तों ये कफ की समस्या आप इसको हल्के में ना लें, क्योंकि ये आने वाले समय में बड़ी-बड़ी बीमारियों का कारण बनती है, जैसे अस्थमा, साइनस जैसी समस्याओं का ये कारण बनती है। इसलिए आप इसका इलाज आज से ही शुरू करते हैं अपने शरीर को स्वस्थ बनाने में। यदि आप लहसुन का सेवन हर रोज करेंगे तो इससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल सही बना रहेगा, क्योंकि ये लहसुन का सेवन यदि आप करेंगे तो इससे आपका खून गाढ़ा नहीं होगा। और सर्दियों में तो आपको इसको विशेष रूप से सेवन करना चाहिए, क्योंकि सर्दियों में खून गाढ़ा होने की समस्या का हमें अधिक सामना करना पड़ता है। इससे आपका खून पतला होगा, आपका खून साफ होगा, जिससे कि आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होती। और कोलेस्ट्रॉल की यदि आपको समस्या नहीं होगी तब आप दोस्तों दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। हार्ट अटैक और heart blockage जैसी समस्याओं का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों यदि आप हमारे द्वारा बताई गई विधि से लहसुन का हर रोज सेवन करेंगे तो इससे ये आपके शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकाल देगी, जिससे एक तो आपके चेहरे पर नया ग्लो आएगा, आपका चेहरा खिल जाएगा, ऊपर से आपका शरीर जल्दी से बीमार नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपका शरीर टॉक्सिन्स मुक्त होगा। ये आपके वजन को भी कम करने का काम करती है, आपके पेट की चर्बी को कम करने का काम करती है, क्योंकि इस लहसुन के सेवन से आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और जब आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा तब आपकी पेट की चर्बी भी पिघल जाएगी। तो आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करती है इस लहसुन का सेवन। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इस एक चीज का सेवन करना कैसे है जिससे कि आपको नसों की ब्लॉकेज ना हो और आपको हार्ट अटैक या बुरा कोलेस्ट्रॉल आने की समस्या ना हो। दोस्तों आपने क्या करना है, लहसुन की पांच कलियां लेनी है, इनको छीलकर साफ कर लेना है, जैसे कि ये मैंने कर ली। अब आपने इनको मैश कर लेना है, जैसे कि ये मैंने मैश कर ली। अब आपने क्या करना है, एक बर्तन लेना है और एक बर्तन में एक गिलास दूध का डालकर आग पर उबलने के लिए रखना है, जैसे कि ये मैंने रख दिया। अब आपने इसमें दोस्तों एक छोटा जो ये चाय पत्ती वाला चम्मच होता है, चाय वाला चम्मच होता है, वो छोटा चम्मच आप लेना, उसका आधा आपने डालना है, आधे से भी थोड़ा कम मात्रा में डालनी है आपने हल्दी। और हल्दी के बाद आपने इसमें डालनी है लहसुन की जो पांच कलियां हमने मैश की थी वो इसमें डाल देनी है। ये जैसे कि हमने डाल दिया, अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दें। अब आपने इस दूध को तीन उबाल देने हैं, जैसे कि ये हमारे तीन उबाल आ गए। और दोस्तों आपने इसमें अपने स्वाद के लिए आप शहद का प्रयोग कर सकते हैं यदि आपको डायबिटीज की समस्या नहीं है, लेकिन यदि आपको डायबिटीज है तब आप इसका बिना शहद के ऐसे ही सेवन करें। अब आपने तीन उबाल आने के बाद इसको एक गिलास में डालकर इसका सेवन करना है। और दोस्तों आपने बिना छाने इसका ऐसे ही सेवन करना है। आपने इस जो लहसुन का हमने पेस्ट डाला था उसको भी खा जाना है उस चाय के साथ में, उस दूध के साथ में, उस काढ़े के साथ में। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो इससे आपके शरीर को बहुत सारे फायदे होंगे, क्योंकि ये गोल्डन मिल्क बन गया, जो गोल्डन मिल्क आपके चेहरे पर भी ग्लो ला देगा और आपके हार्ट को मजबूत करने का काम करेगा, आपको दिल की बीमारियों से बचाने का काम करेगा, डायबिटीज जैसी बीमारियों को कंट्रोल करने का काम करेगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, यदि आप भी अपने दिल को बीमारियों से बचाना चाहते हैं और हमेशा स्वस्थ बने रहना चाहते हैं, अपने शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाना चाहते हैं, तो आज से ही इस लहसुन का इस तरीके से प्रयोग शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और Subscribe बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।